से माया जाल पूरा फेलाया हुआ था लेकिन इस वक्त बड़ी ख़वर आ रही है सीम योगी आदित्यनाथ की प्रेस कॉंफरेंस में आपको ले चलते हैं अप राहन वगतित भी इस पुरे गटना के तह तक जाने के लिए सासन अस्तर पर हम लोगों ने कल भी जो विवस्था बनाई थी लेकिन प्रतम पिसके हम लोगों का इथा की पहले राहत और बचाव के कारे को आगे बढ़ाये जाए इस पूरी जो अभी हाथ्षा है साथ्षे में 121 सर्धानों की मिर्ट हुई जो उक्तर प्रदेश के साथ साथ हर्याना, राजस्थान और मत्यप्रदेश सेरी जोड़े देश उत्तर प्रदेश में हात्रस, वदायों, कासगंज, फलीगड, केटा ललिप्पूर, साज्धापूर, आगराथ, रोजाबाद, गौतमपुते नगर, मथुरा, औरया, गुनंसर, पीनीभी, संभल और लखीपूर खिरी, इन 16 जन्पतों के भी कुछ सरधालों जन्थे जो इस आद्शे के सिकार हुए हैं। एक थे हरियाना से चार थे और राजस्थान से एक थे। आत्रस के जला हॉस्पिटल में जो गायल हैं। 31 ऐसे गायल हैं जो हात्रस, हौलिगड, गेटा और आगरा के हॉस्पिटल में जिनको उपचार चला है। और उसमें लगबख सभी आउट आप डेंजर है। हात्से के बारे में जो वहां के चस्मदीद हैं जो इस घटना के सिकार हुई थे, कंभी रूप से गायल हो गए थे। उनमें से ज़्यादा तर जो लोग हैं जिनसे याद मैंने बात्चीत भी किया। वे सभी इस बात को बोलते हैं कि आगसा कारक्रम के उपरां थे। जब इस कारक्रम में जो सज्जन वहां पर अपना उप्देश देने के लिए आये थे। उनका कारक्रम या उनकी कथा संपन्व भी तो कथा वाचक के मंच से उतरने के बाद जीटी गोड। मैं जैसे उनका काफला आया था तो ने छोने के लिए जब महलाओं का एक दल उधर बढ़ा तो उनके पीछे पीछे फीड़ गई और इसी के बाद वे एक दूसरे के ऊपर चड़ते गए शेवादार भी लोगों को धक्का देते रहें जिसके करण दोनों वो जीटी रोड के दोनों वो और जीटी रोड के अंदर भी इस सब हाक्सा वहाँ पर होतावा दिखाई दिया इसका सबसे दुखत पहलो ये था कि इस प्रकार के आयोजन में जो सेवादार प्रसासन को अंदर उसने नहीं देते दुरगटना होने के तत्कालवाद या दुरगटना के दोरान प्रारम भी ग्रूप में इन्हों ने पहले वहाँ पर इस मामले को दबाने का प्रियास किया लेकिन जब उन्हीं प्रसासन ने हॉस्पिटल ले जाने के कारवाई प्रारम की तो इसमें ज़्यादातर शेवादार वहाँ से भाग गए इस पूरी गटना करम के लिए हम लोगोंने एडिजी आगरा के ध्यक्स्ता में एक साइटी गठित की है जिसने अपनी प्रारम्बिक रिपोर्ड दी है और इस घटना की तोह में जाने के लिए उनसे कहा गया है बहुत सारे ऐसे पहलू हैं जिन पर चांच होनी भूता उससे है अब तक प्रथम क्रिष्टिया जो थी हमारे कारवाई है थे कि रहा पर बचाओ के कारे को आगे वढ़ाने के बाद आयू जटों को पूस्ताज के लिए बुलाना घटना के बारे में हादसे के कारणों के बारे में उनसे भी पूस्ताज करना और फिर घटना के लापरवाही और जिम्मेदारों की जवाब नहीं भी इसके लिए तैक करना जिसके लिए पहले से ही F.I.R. यहां पे तर्ज हो चुकी है इसके लिए कारवाई आगे बढ़ रही है हम लोग इस बात को किसी भी प्रकार से डिनाई नहीं कर सकते हैं किस प्रकार की घटना जो लेक हादसा नहीं होता है अगर हादसा भी है तो उसके पीछे कौन जिम्मेदार है और अगर वहाद गटना गटे तो यह है तो इसके पीछे हादसा नहीं तो साची इस किस की कौन इसके पीछे हैं इन सभी पहलों को लेकर के राज्य सरकार ने तैय किया है कि हम इसका एक जुडिशल इंक्वारी नहीं करवाएंगे और जुडिशल इंक्वारी आई कोड के एक रिटाइर जज़ के अध्यक्सता में होगी जिसमें प्रसासन और पुलिस के भी रिटाइर सेनियर अधिकारियों को रख करके इस पूरी घंटना के तोह में जाकरके जो भी इसके लिए दोस्य होगा उन्हें इसकी सजा देना और इस प्रकार की घंटना की खुम्राबरती नहो इनके बारे में एक सुझाओ और एक S.O.P. उनके माद्धियम से बनाई जा सके जिसे आगे इस प्रकार के किसी भी बड़े आयुजन में लागो किया जा सके यहाँ हम भोग सुनिश्चित करेंगे और मैंने यहाँ पर भी आतरस में भी और सिकंद्रा राओ के कटना स्थल का मैंने दौरा किया यह दिविविव उहाँ काफी पारिश थी और वहाँ जाकर के मैंने एक वार उसको देखने का प्रियास किया है यह दिविविव प्रसाद स्थल ने पहले से इसके मैटी बना के तयार के थे और भी जेवी थे लेकिन हाथ से के कारणों की प्रारम ही ज्योस्ता देखी जा सके इसको देखने के लिए वहाँ पर मैं श्यम गया था और मारे तीन मंत्री यहाँ से यहाँ पर कल से ही कैम्प कर रहे थे मुख्य सची और पुलिस महाने दे सक भी यहाँ पर कल से ही कैम कर रहे हैं सीनेर अधिकारी करण भी यहाँ पर पुलिस और प्रसासन के अधिकारी करण यहाँ पहले से ही कैम करते है इस पूरी घंपना के लिए जम्यदारों की जवाब दई तैक करने की भी दिसामें आगे कारवाई की जारी है जिसमें कुछ विसेज दल बनाए गए हैं जिनमें अलग-लग चन्पदों में उनके कारवाई अप रारम होगी और रारम्बिक जांच के बाद आगे की कारवाई को हम लोग आगे बढ़ाने का कारे करेंगे यहां के गटना के बारे में था और जुडिसल इंक्वारी के बारे में आज है इसके नोटिकेशन सासन के द्वारा भी जारी हो जाएगे देखें कुछ लोगों की परवड़ती होती है कि इस परकार के दुखात और दर्दनाथ घटनाओं में भी राजनीती भूणते हैं और ऐसी लोगों की एक फितरत है कि चोरी भी और सीना चोरी भी यहर व्यक्ते जानता है कि सज्जन के फोटोक्रिस के साथ मैं है उनके राजनीतिक समंद किन के साथ जुड़े गए है तो स्वाभाई परूप से आप लोगोंने इस बात को देखा होगा कि पिछले दिनों रेलियों के दोरान इस प्रकार की भगदर कहां मस्ती थी और कौन इसके पीछे थे और मुझे लगता उसके तो हमें जाना आउस्सक है जो लोग निर्दोस लोगों के जीवन के साथ खिलवाड़ करते हैं और उनकी जवाबते ही भी इसके साथ तैह कुड़ी देखे देखे प्रसासंस प्रथम दिष्टिया ये मान के चलता है कि धार्मिक आयुजन है उनके सेवादार इस प्रकार के आयुजनों की जम्मेदारे अंदर से स्वेम निखाएंगे और बड़े-बड़े आयुजन होते हैं ऐसा नहीं कितना होते हो साथानी वस वहाँ पर फोर्स प्रसासं तैनात करता है लेकिन आउटर रिंग में उनकी फोर्स होती है अंदर अगर आप देखेंगे तो उनके स्वेम सिवा के सिवादार ही इस उरे ब्यवस्ता का संचालन करते हैं उनके देख भाल करते हैं और जहां पर भीड़ अनुसासित होती है धार में बराधात्मिक सर्दा भाव के सिवादार लोग जहां आते हैं वहाँ पर भीड़ अनुसासित भी रहती है लेकिन जब वही कारिकरम नहित स्वार्थी तुट्तों के हादों का खिलोना बन जाता है तो वहाँ अनुसासन हिंता का नजारा वहाँ पर भी देखने को मिलता है और इसका सिकार अंततहा वहाँ निर्दोस बिक्ति होता है जो धारमिक सरधा के साथ उस आयूजन में धगिदार बनता है क्योंकि उसको तो साजिस के पारे में पता नहीं होता है और वहाँ अपनी उस सरधा भाव के साथ आता है लेकिन साजिस करने वारे लोग अपनी साजिस करके फिर वहाँ से चुपचाप खिसकने का प्रियास भी करते हैं होना ये चेह था कि अगर हादसा था तो सेवादारों को वहाँ पर इस पूरी घंटना को पहले तो अपनी विवस्ता को सुदेड़ करना चाहिए था और अगर सुदेड़ नहीं कर पा रहे थे तो प्रसासन का सपोर्ट ले करके हादसे के सिकार लोगों को हास्पिटल पहुचाने की विवस्ता करने चाहिए थी इसका सबसे दूसरा जो पहलू यह है कि हादसा में लोग मरते गए और सेवादार उससे पहले वहां से खिसक करके भाग चुके थे और इसलिए हम लोग इसकी पहले चाहिए और मैं इस बात के लिए आप इसको इस बात के लिए मैं कह रहा हूना कि मैंने इसी दिए जूडिसर कमिशन के बारे में राज्य सरकार ने इसको प्तै किया है हम इसके तहब निसकर्स पर आएंगे और इस परकार की बड़े-बड़े आयोजन हम लोग करते रहे हैं लेकिन कहीं भी कोई इस परकार की चीज़ें नहीं आई है और मुझे नगता हम लोगों ने इस परकार की बड़े-बड़े आयोजन हमेशा किये हैं पुम्ब जैसे बड़े आयोजन किये हैं बड़े-बड़े कारिक्रम होते रहे हैं लेकिन इसलिए मैंने कहा कि इसके तह में जाना उस स्थ है कि आखिर इसके पीछे कौन लोग इसके लिए जम्मेदार है राज़े सरकार ने और केंदर सरकार ने देखें कि F.I.R. एप्लिकेशन परमीशन के लिए जिन लोगों ने दी थी प्रतम दरिश्टिया पहले F.I.R. उनके खिलाब होती है और इसके बाद फिर उसका दाइरा बोड़ता है इस सभी अन्य लोगों के दाइरे में जो भी इसके लिए जम्मेदार होंगे वे इसके आखिए केड़ और राज़े सरकार ने आर्थिक सायता की भी गोशना की है जो निर्दोस लोग इस पूरी हादसे के सिकार वे है उनके जो नावालिक बच्चे हैं जो स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको हम उत्तरदेश मुख्यमंत्री पाल सिवा योजना की इंतरकत उन बच्चों की बढ़ाई की विवस्ताम लोग राज़े सरकार से करवाएंगे उन्हें जिस भी स्कूल में पढ़ रहे होंगे जिन भी संस्ताओं में पढ़ रहे होंगे या उनके स्कूलर सिपादी की विवस्ता के लिवी राज़े सरकार ने देखिया है और प्रतीक मिर्तक की करिवारजन को भी केंद्र और राज्चे सरकार मिल करके चारलाख रुपे की साहता और गंभीर उपसे घायल बेप्ति को एकलाख रुपे की साहता दे रही है धन्यवाज़ा योगी आदित्यनात जिन्होंने हाथरस में हुए इस कांड की न्याई कायोग से जांच की बात कही है और साथी साथ गंभीर आरोप उन्होंने लगाए हैं वहाँ की जो व्यवस्ता देख रहे थे साकार हरी के सेवादार उन पर गंभीर आरोप लगाए हैं पहले तो सेवादारों ने लोगों को धक्का दिया और उसके बाद जब हादसा हो गया लोग मरते रहे और सेवादार वहां से फरार हो गया इस वक्की बोड़े ख़वर सीम योगी आदित्यनात ने बाबा के जो सेवादार थे उनकी भूमिका को लेकर गंभीर सवाल खड़े किये हैं न्याईक आयोग से जाँच की बात कई है और क्या कुछ कहा है सीम योगी आदित्यनात ने आपको सुनाते हैं इस प्रकार के आयोजन में जो सेवादार प्रसांसन को अंदर उसने नहीं देते हैं